So hi everyone, नमस्ते and good morning. Welcome to the YouTube channel of Excel Educational Institute Raipur. ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिन स्टूडेंट्स ने अभी अभी CMA फाउंडेशन की एग्ज़ाम क्लियर की है, और मैं उनको सबसे पहले बधाई देना चाहता हूँ। Many many congratulations to all those students जिन्होंने अभी अभी CMA फाउंडेशन की एग्ज़ाम्स क्लियर करके CMA_Inter तक पहुँच गए हैं। तो अब आप एलिजिबल हो गए हो CMA_Inter में एडमिशन लेने के लिए। एडमिशन लेने के लिए सबसे पहले आपको CMA इंस्टीट्यूट की Website पे रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, उसकी डिटेल्स अपन आगे डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो अभी तो आप बहुत खुश होंगे, ठीक है, पार्टी वार्टी कर ली होगी आपने और बहुत खुशी का माहौल होगा, ठीक है। तो इस खुशी के साथ अपने को ये भी नहीं भूलना है कि अभी अपन CMA बने नहीं हैं, हमने अभी एक स्टेप, अभी हमने एक स्टेप क्लियर किया है। अभी सब पार्टी वार्टी ख़त्म हो जाए, इसके बाद आगे अपने को क्या करना है। अभी तो अपन CMA बने नहीं है, ठीक है, और हमको CMA पूरा बन के छोड़ना है, फाइनल एग्जाम क्लियर करनी है। तो मैं बता दूं आपको कि CMA फाउंडेशन जो है, ठीक है, ये सबसे बेसिक लेवल है। इसमें आपको इंस्टीट्यूट इलेवन ट्वेल्थ के लेवल पे टेस्ट करता है, बट रियल जर्नी आपकी कब स्टार्ट होती है? CMA_Inter में स्टार्ट होती है। CMA_Inter का कोर्स भी थोड़ा वास्ट है, ठीक है। तो आगे की प्रिपरेशन आप कैसे स्टार्ट करेंगे, आपको कैसे रजिस्ट्रेशन करवाना है, इसके लिए वीडियो को पूरा देखिएगा। तो ये आपके तीन लेवल हैं, ठीक है। CMA फाउंडेशन जो कि आप कंप्लीट कर चुके हैं, अब आप CMA_Inter पे पहुंच गए हो। CMA_Inter की एग्जाम्स कब कब होती है सर? CMA_Inter की एग्जाम्स होती है एक तो आपकी June 2022 में होंगी और दूसरा आप दिसंबर 2022 में दे सकते हो। इसके लिए रजिस्ट्रेशन की डेट यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे 31 जनवरी 2022 तक आपको CMA इंस्टीट्यूट की Website में रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। अब CMA_Inter का सिलेबस क्या होता है उसका डिस्कशन कर लेते हैं। देखिए, तो चलिए अब बात करते हैं CMA_Inter के अंदर सिलेबस क्या क्या है, क्या क्या टॉपिक्स है और क्या सब्जेक्ट्स आपको कवर करने हैं और कैसे आप इन सब्जेक्ट्स की तैयारी करोगे जिससे आप फर्स्ट अटैम्प्ट में क्लियर करो। आपको मेक श्योर करना है इस बात को कि अपनी एग्जाम फर्स्ट और लास्ट हो और एक ही अटैम्प्ट में हम इतनी मेहनत कर देंगे कि पूरा का पूरा फर्स्ट टाइम में निकल जाएगा। तो सबसे पहले सिलेबस को समझते हैं। टोटल इस एग्जाम के अंदर दो ग्रुप्स होते हैं। ग्रुप्स मतलब ब्लॉक ऑफ सब्जेक्ट्स, ठीक है। अब ये ब्लॉक किसने डिसाइड किए? आपकी इंस्टीट्यूट ने ब्लॉक डिसाइड किए। एक ग्रुप के अंदर टोटल चार सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। अब ये चार सब्जेक्ट्स क्या क्या है देखते हैं। सबसे पहले ग्रुप वन में फाइनेंशियल अकाउंटिंग है, ठीक है। ये बेसिक नॉर्मल अकाउंटिंग जो आपने क्लास इलेवन ट्वेल्थ में सीखा था, ठीक। इसके बाद है पेपर सिक्स लॉ एंड एथिक्स, ठीक है। लॉ के अंदर commercial laws, industrial law, corporate law, ethics, ये सब आप पढ़ेंगे। फिर पेपर सेवन आपका है डायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स के अंदर आप क्या पढ़ते हो? आप इनकम टैक्स पढ़ते हो, ठीक। नेक्स्ट है पेपर एट कॉस्ट अकाउंटिंग, जिसके लिए आपने CMA ज्वाइन किया है, सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट कॉस्ट अकाउंटिंग। इसके बाद ग्रुप टू के चार सब्जेक्ट्स हैं।
तो चलिए अब डिस्कस करते हैं कि ग्रुप टू में क्या क्या सब्जेक्ट्स है। सबसे पहला paper number nine operations management strategic management, ये एक थ्योरी सब्जेक्ट है। उसके बाद है cost and management, accounting and financial management, तो कॉस्ट एंड एफएम, ठीक है, और फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ठीक, फाइनेंस, मनी का फ्लो और उसको कैसे मैनेज करोगे ये आप पढ़ेंगे सब्जेक्ट के अंदर। फिर paper number eleven is indirect taxation, indirect tax मतलब जीएसटी पढ़ेंगे इसके अंदर, कस्टम के लॉस पढ़ेंगे, ठीक है। फिर लास्ट पेपर नंबर ट्वेल्व है company account and audit, company के ऑडिट के रूल्स क्या होते हैं, अकाउंट्स कैसे मेंटेन करोगे, ये सारी चीज़ें आप पढ़ोगे। अगर आपका टारगेट रैंक का है तो आपको बोथ ग्रुप एक साथ प्रिपेयर करके एग्जाम देनी पड़ेगी, दोनों की एक साथ, तब जाके आपका रैंक लगेगा। और अगर आप ये सोचते हैं कि इतना सारा बर्डन आप नहीं लोगे, आप सिंप्लीफाइड तरीके से आराम से एग्जाम्स निकालोगे, तो आपको एटलीस्ट एक एक ग्रुप करके एग्जाम्स देनी है, एक एक ग्रुप के अंदर चार चार सब्जेक्ट्स, जैसे आपके इंस्टीट्यूट बोलते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि क्या माइंडसेट होगा इस टाइप की प्रोफेशनल टफ एग्जाम्स को क्लियर करने का, ठीक है। तो आनंद महिंद्रा जी का एक कोट है, when you set the right target, जब आप राइट टारगेट सेट करते हैं एंड एस्पिरेशंस, ठीक है, एक्सपेक्टेशंस एंड यू वर्क, आपको वर्क करना पड़ेगा, ठीक है, efficiently and diligently, efficiently and diligently the number happens, ठीक है। पहले तो आपको राइट टारगेट सेट करना है, ठीक है, राइट एक्सपेक्टेशंस रखनी है, and then you will work towards your achievements and then you will work towards it. तो उसके बाद आपके रिजल्ट्स आएंगे, डेफिनेटली आप फर्स्ट अटेम्प्ट में, डेफिनेटली आप फर्स्ट अटेम्प्ट में पास कर जाओगे, ठीक। देखिए माइंडसेट में सबसे पहला होता है सेल्फ पर्पस। सेल्फ पर्पस मतलब आप क्यों आए हो सीएमए करने के लिए, क्या आपका मोटिव था, किसी ने ज़बरदस्ती तो नहीं बैठाया कि जा सीएमए कर। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप सबसे पहले अपने आप को डिस्कवर कर लो, मोटिव कि क्यों पढ़ना चाहते हो। पढ़ना है कोई फोर्स नहीं करेगा, आपको डिसाइड करना है कि आप क्यों पढ़ना चाहते हो, ठीक है। ये जब आपका डिसाइड हो जाता है तो आपको समझ में आ जाएगा कि पढ़ना क्यों इंपॉर्टेंट है, स्पेशली इस एग्जाम के, ठीक। सीएमए बन जाएंगे, इंडिपेंडेंट हो जाएंगे, अपने पैरों पे खड़े हो जाएंगे, will stand on our feet, ठीक है, बहुत मेहनत करेंगे, बहुत पैसे कमाएंगे, will achieve the success, will make our parents proud. जो भी आपका मोटिव हो उसको एक बार दिमाग में क्लियरली सेट करो, ठीक है। मैं आपसे अपनी पर्सनल स्टोरी शेयर करना चाहता हूँ। सबसे बड़ा फैक्टर जो मुझे लगता है कि मुझे हेल्प किया है पास करने में, वो ये था कि मैंने ये सोच लिया था कि मेरे पेरेंट्स के पास कुछ भी नहीं है, we don't have any resources, कुछ भी नहीं है, ठीक है, सब मुझे खड़ा करना है। उस फोकस के साथ जब मैंने पढ़ाई की थी, ठीक है, तो पढ़ने में मज़ा आ रहा था और प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स है, अपने आप आपको इंटरेस्ट आएगा। थोड़ा सा माइंड फोकस रखना है और फालतू चीज़ों से दूर रखना है और फालतू दोस्तों से दूर रहना है जो सिर्फ घूमना चाहते हैं लाइफ में, ठीक है। बहुत मेहनत करेंगे, बहुत सारी सक्सेस अचीव करेंगे, जिससे हम अपने पेरेंट्स को प्राउड कर सकें, अपने आप को प्राउड कर सकते हैं।
जिससे हम अपने पेरेंट्स को प्राउड कर सकें और अपने आप को प्राउड कर सकें, ठीक है। दूसरी चीज़ है डेली अटेंड योर क्लासेस, ठीक। एक शेड्यूल बना लीजिए। अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो सबसे पहले एक शेड्यूल बना लो कि आप कोर्स कैसे कवर करोगे। और अगर आपने कहीं से क्लासेस ली है, ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ कि डेली अटेंड योर क्लासेस। दुनिया में कुछ भी हो जाए आप अपनी क्लास अटेंड कर लो। क्यों? क्योंकि जितना आप कंसिस्टेंट होंगे, कोर्स बहुत वास्ट है, बहुत वास्ट कोर्स है, लेकिन ईजी है अगर आप डेली अटेंड करते हो। और कुछ गलती और कुछ रीज़न के कारण आपका बैकलॉग आता है, जैसे आपको छुट्टी मजबूरी लेनी पड़ी, ठीक है, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, आपके घर में शादी है, व्हाटएवर, तो तुरंत बैकलॉग को क्लियर करिए एज सुन एज पॉसिबल, ठीक है। कोर्स को टाइमली कंप्लीट करना बहुत ज़रूरी है और एग्जाम के पहले हमारे पास कम से कम एक से डेढ़ महीना होना चाहिए रिविजन का, ठीक। दूसरा, make your own revision summary notes, ठीक। इतना बड़ा कोर्स है, आप बहुत कुछ पढ़ते हो जब आपकी क्लास चल रही है, लेकिन एग्जाम के टाइम पे आपके पास बहुत लिमिटेड टाइम होता है उसको कवर करने के लिए। तो अभी जब हम कोर्स को प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है, क्लास वर्क कर रहे हैं, उसी टाइम हम अपनी ओन समरी बहुत ब्यूटीफुल तरीके से बना लें, ठीक है। उससे क्या होगा, एक पेज से आपको पूरा चैप्टर कवर हो जाएगा। एग्जाम के दिन बहुत हेल्प करता है ये। एक पेज देखा, फटाफट फटाफट उसको रिवाइज कर लिया। ये जब हम तीन चार बार घर पे रिवाइज करेंगे ना अपनी टेबल पे, उस टाइम पे ये रिवीजन की समरी बनेगी, ठीक है। नेक्स्ट, ब्रह्मास्त्र। पास होने का सबसे बड़ा ब्रह्मास्त्र इज सेल्फ स्टडी। क्यों? देखो, आप क्लास में आ रहे हो, ठीक है, आपका टीचर आपको सम सॉल्व करवा रहा है, ठीक, उस टाइम आपने सीख लिया। अब इतना तो ज़रूरी है ना कि आज आपने कुछ सीखा, कुछ सम सीखा, तो शाम को जब आप उसी सम को अपने टेबल पे बना रहे हो तो बन जाए, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ एरर्स होंगी उसमें। जब आप उस सम को अपने टेबल पे लेके बैठेंगे ना तो कुछ ना कुछ एरर्स तो होगी। You will discover some errors which you are doing when you are solving the sum by your own. जब आप खुद से सॉल्व कर रहे हो सम को तो कुछ तो भी एरर्स निकलेगी वहाँ से। दो चार बार प्रैक्टिस करोगे तो वो एरर्स क्लियर हो जाएंगी, और ये जो गलतियाँ अपने टेबल पे हो रही है ना, ये यहीं से क्लियर हो जाएंगी और वो गलतियाँ एग्जाम में रिपीट नहीं होंगी। And then you clear the CMA inter exams, ठीक है। ट्वेल्थ और स्कूल की एग्जाम्स अलग हुआ करती थी, ये अलग है, यहाँ का प्रिपरेशन लेवल अलग है, यहाँ पर रिवीजन लेवल अलग है। आपको बार बार रिवाइज करना है, बार बार सेल्फ स्टडी करना है। आज सुबह क्लास में जो सम हुआ वो शाम तक अपने टेबल पे बनना चाहिए। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टारगेट, सिर्फ इतना ही कर लिया आपने तो आपका CMA inter या कोई भी प्रोफेशनल एग्जाम आप एक बार में क्लियर करोगे, one shot clear of the examination. Cheese next सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि राइटिंग प्रैक्टिस होनी चाहिए। अब ये भी कैसे आएगी? सेल्फ स्टडी से आएगी। दूसरा, कोई तो होना चाहिए जो आपकी राइटिंग प्रैक्टिस को इवेल्युएट करेगा, ठीक है। अभी इवेल्युएशन कैसे हो सकता है? वीकली टेस्ट दीजिए, जो भी आप पूरे हफ्ते भर में पढ़ रहे हो उसका एक वीकली टेस्ट रख लो, ठीक है, क्योंकि अल्टीमेटली हमारा एम क्या है, हमें वो एग्जाम क्लियर करनी है। तो एग्जाम का माहौल हर हफ्ते क्रिएट करो, हफ्ते भर का जो भी सिलेबस हुआ है उसकी एग्जाम रिटर्न में दो, आपको पता चल जाएगा कि आप कितने पानी में हो। और अगर मार्क्स कम आते हैं ना तो वो भी बहुत अच्छी बात है, क्योंकि वो मार्क्स आपको अभी दिख रहे हैं, कोई बात नहीं, हम जब एक्चुअल एग्जाम में बैठेंगे ना तो उस दिन ये सारी चीज़ें आपको हेल्प करेगी। तो इट्स मोस्ट इंपॉर्टेंट कि आप वीकली टेस्ट दीजिए।
Next, cumulative weekly and monthly revision, ठीक है। पूरे हफ्ते में जो भी आपने सिलेबस पढ़ा, ठीक है, वीकेंड पे 10 मिनट पलटा के देख लो। मैं नहीं बोलता पूरा वापस से ओरिजिनल टाइम लगाओ, बट 10 मिनट तो आप दे सकते हो फटाफट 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 कि किस चैप्टर के अंदर क्या पॉइंट है। इतना तो माइंड में क्लियर होना चाहिए कि शुरू से जो आप पढ़ रहे हो, ठीक है, वो पूरा आपको माइंड में क्लियर हो कि छोटे छोटे पॉइंट्स क्या है, राइट। उसके लिए आप सिर्फ पेज पलटाओगे ना तो भी रिविजन हो जाएगा। तो हम वीकली और अगर मंथली रिविजन करते हैं तो भले उतना बड़ा कोर्स है बट इसको संभालने का एक तरीका होता है, ठीक, आपको याद हो जाएगा। जैसे आप मॉल जाते हो, ठीक है, वहाँ एफर्ट थोड़ी लेते हो कि कौन सी शॉप कौन से लोकेशन पे है। आप क्या करते हो, बार बार मॉल जाते हो, आपको याद हो जाता है कि ये कौन सी शॉप किस लोकेशन पे। वैसे आप बार बार कॉपी तक आ जाओ बस, ठीक है, उस पर एफर्ट मत लगाओ, कॉपी तक बस आ जाओ और कॉपी खोल लोगे ना तो ये चीज़ हो जाएगी, ठीक। तो अब बात करते हैं कि Excel Educational Institute आपकी हेल्प कैसे कर सकता है इस प्रोफेशनल एग्जाम को क्लियर करने में और आपकी प्रिपरेशन में हेल्प करने में, ताकि आप फर्स्ट अटैम्प्ट में एग्जाम क्लियर कर सकें। सबसे पहले हमारे यहाँ रेगुलर क्लासेस चलती है CMA Inter की, जिसमें हम पूरा का पूरा आपके सिलेबस से थॉरो है, जिसमें हम आपकी हेल्प कर सकते हैं डेली क्लासेस के through, right. Face to face और वर्चुअल लाइव मोड दोनों तरीके से आप क्लास ले सकते हो, ठीक। और वर्चुअल लाइव मोड से अगर आप लेते हो तो आई एश्योर यू कि आपको दोनों में कोई फ़र्क नहीं लगेगा। और आज से आपको डेमो लेक्चर्स भी मिल जाएंगे Youtube पे, जिससे आपको समझ में आ जाएगा, आप इवेल्युएट कर पाओगे कि हम आपकी हेल्प कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। Next, recorded lectures as backup till exam. अब मान लो वर्चुअल लाइव क्लास है, ठीक है, आप अटेंड नहीं कर पाए, तो आपके पास ऑप्शन क्या होगा, आप उस दिन ऐप से बैकअप क्लास देख सकते हो जो कि रिकॉर्डेड रहेगी सेम डे की, और ये बैकअप आपको अवेलेबल है till the date of your exam. आप एग्जाम तक इस बैकअप को अनलिमिटेड टाइम दे सकते हो, ठीक है, आई रिपीट, अनलिमिटेड टाइम तक दे सकते हो, जो आपको बहुत हेल्प करेगा। अगर कोई पार्ट आपका छूट गया तो भी आप देख सकते हो, फॉर रिविजन भी आप देख सकते हो, राइट। उसके बाद doubt clearing section. Doubt clearing session में 24/7 डाउट क्लियरिंग सपोर्ट मिलता है आपको, और आप चाहो तो फैकल्टी से भी इंटरेक्ट कर सकते हो, बट आई एश्योर यू आपको डाउट्स आएंगे ही नहीं अगर आपने एक बार क्लास देख ली तो। बट स्टिल अगर कोई डाउट आता है you can interact with me and the other faculties as well, ठीक। Next, weekly test with evaluation. मैंने बोला था सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, वीकली टेस्ट। सेल्फ स्टडी करो, वीकली टेस्ट दो, आपको पता चल जाएगा आप कितने पानी में हो। तो हमारे यहाँ पे हर वीक टेस्ट होते हैं क्यूमुलेटिव बेसिस पे, जो भी लास्ट वीक का आपका सिलेबस कंप्लीट हुआ है उसका पूरा टेस्ट लिया जाएगा, इवेल्युएट करके आपको आपकी कॉपी मिलेगी। अगर आप वर्चुअल लाइव बैच के स्टूडेंट हैं तो आपकी कॉपी को हम ई बेसिस पे इवेल्युएट करके आपको 2 से 3 दिन में भेज देते हैं, जिससे आपको पता चलेगा कि आपकी परफॉर्मेंस कैसी आ रही है, और ये टेस्ट हम पहले ले लेते हैं, right. Next, timely completion of course. Pass होने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आपने कोर्स को इफेक्टिवली एंड टाइमली कंप्लीट किया है, ठीक है, और आपके पास रिवीजन के लिए 1 से 1.5 मंथ हो। इस चीज़ का हम बहुत अच्छे से ख्याल रखते हैं।
Right. Next, frequent revision and 100% complete revision. सबसे पहली बात है कि हर क्लास में एक दिन पहले वाली क्लास का रिवीजन होता है, ठीक है, शॉर्ट रिवीजन। फिर वीकली रिवीजन होता है चैप्टर कंप्लीट होने के बाद, और फिर जब आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा तो एक कंप्लीट होल मैराथन रिवीजन आपको डायरेक्ट मिलेगा, लाइव मिलेगा और रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी मिलेंगे जो आपकी बहुत हद तक हेल्प करा देंगे। नेक्स्ट, अर्ली बर्ड ऑफर। अभी हम जो नया बैच स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक, ये बैच स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी फोर्थ जनवरी से और आपको एक अर्ली बर्ड ऑफर भी दिया जा रहा है एट द रेट फाइव परसेंट। तो अगर आप कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो तो इन नंबर पे कॉल करके आप डिटेल्स ले सकते हैं कोर्स की, डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं as soon as possible. And ये जो बैच है वो बहुत लिमिटेड बैच रहेगी, first come first serve basis पे। तो if you wish to prepare for CMA inter with us, do come and contact at this numbers. हमारे डेमो लेक्चर्स के लिंक और एडमिशन प्रोसीजर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Now why to trust us. हमने पास्ट में टोटल 153, डेढ़ सौ भी ज़्यादा रैंक्स दिए हुए हैं प्रोफेशनल एग्जाम्स में, तो वी हैव दैट एक्सपीरियंस कि जिसमें हम आपको प्रिपेयर कर सकते हैं। ओके, एंड एक्सपीरियंस फैकल्टीज, और हमारे सारे फैकल्टीज बहुत एक्सपीरियंसड हैं, या तो वो सीए है या तो सीएस है या तो सीएम है, और कुछ फैकल्टीज ने तो दो दो तीन तीन डिग्रीज भी ली हुई है। तो that's why you can trust us. Okay, complete and timely completion of course. हमारा पास्ट रिकॉर्ड रहा है कि हम हमेशा complete and timely completion of course कराते हैं। आप कहीं से भी हमारा रिव्यू ले सकते हैं, इट इज़ ओपन कि हमारा कोर्स हमेशा टाइम पे और कम्प्लीटली फॉलो किया जाता है। ठीक, ये हमारे वो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अभी C M A foundation exam clear किया है with bright numbers. So these are our results. तो do come and prepare with us for your CMA inter examination. Will take care of all your needs for the particular exam. Thank you so much. Have a good day. Bye bye.